और दो कि एक नई चीज शुरुआर आज पटना में कर रहे हैं एक उनिक चीज है और समझेए वेलनेस सेंटर है ऑर इसके लिए इसलिए कि नाम में रखे हैं दिग्रेश तो मैंहीं कहूंगा इसके बहुत नती हो और इसका बहुत नाम हो और यहां के लोगों की इसके बहुत प्रेदे हो पटना में यह एक ऐसा चीज है जहां पे हर एक वर के लोग चाहे वो पुरुश हो चाहे वो महिला हो उन लोगों को उनके hair से related, उनके beauty से related, उनके spas से related, उनके therapy से related हर चीज का solution नहां में लोगा The Grace अज पटना में पहला branch launch कर रहा है आने वाले कई वर्सों में यह हर एक branch में कोशिश करेगा कि अपने एक branch को launch करेगा जो grace खुलेगा यहाँ पे वो एक unique concept के साथ खुल रहा है और यहाँ पे लोगों को हम लोग का motto है कि हर एक तरह का satisfaction मिले कोई भी customer यहाँ पे आये तो वो बोले कि यह एक अलग चीज खुली है और हम सब को इन सब में जाकर देखाटाई करना से सर आज के दौर में सब लोग जो भी युगा हैं वो कहीं न कहीं एक job लेकर satisfy हो जाते हैं तो आप एक बिवसाय ले करके और भी बिहार में इस तरह से करना यह आपको कहीं चैलेंजिंग नहीं लग रहा था देखें आज की युग में जब आप जान रहें कि हम लोग करोना से करसित हैं हर जगा लोग की नौकरियां जा रही हैं लोग का मनोबर तूटते जा रहा है तो आज की युग में नौकरी एक बहुत ऐहम भूमी का निभाती है और बिहार में हर एक चीज होने के बाद भी यहां के लोग बाहर जाते हैं, रोजगार की तलाश में, अफसर की तलाश में, तो हमारा आज नहीं, आज से जब 20-25 साल पहले इसकी फाउंडेशन रखी गए थी जैदी प्रॉपप कंपनी से, तब से यह लक्ष रहा है कि जितना हो सकता है, हम लोग यहां पर रोजगार दें, और इन सभी वर्षों में ना जाने हम लोगों ने 500 आदमी को रोजगार जरूर दिया होगा हमारे विवे में कंपनी से, तो इसी लिए, चैलेंजिंग, बेशक, आज के दौर में हमारे लिए नहीं है, परन्तु, परिस्थिति है, बट उनको नहीं मिलता है, यह आपके एक one-stop solution है, चाहे वो spa हो, therapy हो, hair, skin हो, beauty हो, brighton हो, हर चीज़ या आथा, तो आपको कही और जाने का ज़र होती है, और यह सिर्फ शुरुगात है, अभी हम लोग और बेस को launch करेंगे, और जगा पती है, यह जिस तरह का ब्राइश क को एसे रख के चले है, कि सब लोग, जितने लोग, सब लोग इसीज़ को यूज कर सकता है, और सब लोग इसका फाइदा होगा सकता है,